विपक्षी एकता की स्क्रिप्ट लगभग दो फेज में तैयार हुई। इसे तैयार करने में कुछ नेताओं ने पर्दे के पीछे से भूमिका निभाई तो कुछ सीधे सामने आकर। आइए जानते हैं विपक्षी गठबंधन में कैसे साथ आए 26 दल।
340 दिनों तक चली लंबी कवायद के बाद विपक्षी एकता ने अब आखिरकार शक्ल लेना शुरू कर दिया है। बेंगलुरु में कांग्रेस समेत 26 दलों मीटिंग के बाद मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि उन्होंने गठबंधन का नाम रख लिया है। अब इस मोर्चे को भारतीय राष्ट्रीय विकास समन्वय गठबंधन इंडिया नाम से जाना जाएगा। सबसे पहले गठबंधन वाले राज्यों में समान विचारधारा वाले दलों से संपर्क साधा गया। उन पार्टियों से बात शुरू की गई जो पहले कभी कांग्रेस के साथ गठबंधन कर सरकार में रह चुकी है। इनमें सीपीएम, सपा, तृणमूल और पीडीपी जैसी पार्टियां प्रमुख है। नीतीश कुमार की सलाह पर ही विपक्षी मोर्चे की अगली मीटिंग मुंबई में रखी गई। महाराष्ट्र की सियासत में पिछले साल से ही उथल-पुथल मची हुई है। शिवसेना के बाद हाल ही में एनसीपी में टूट गई है। विपक्षी पार्टियां वहां मीटिंग कर मनोवैज्ञानिक बढ़त लेने के फिराक में है। विपक्षी मोर्चे में सपा, तृणमूल जैसे दलों को जोड़ने में नीतीश कुमार का रोल अहम है। माना जा रहा है कि नीतीश कुमार को विपक्षी मोर्चे में संयोजक का पद मिल सकता है। बेंगलुरु में कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने कहा कि मुंबई की बैठक में नाम तय हो जाएगा। ब्यूरो रिपोर्ट, जी।